हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन एसएमसी एंट्री मॉडल 4 के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं कि आप किस तरीके से एंट्री वगैरह प्लान कर सकते हैं, तो उन्हीं सारी चीज़ों को लेकर अपन यहाँ डिस्कशन वगैरह करेंगे, ठीक है। तो आपके सामने दो स्ट्रक्चर ड्रॉ किए हुए हैं मैंने, ठीक है, structure first and structure second, ठीक है। तो दोनों स्ट्रक्चर के बारे में मैं आपको समझाऊंगा, बट उससे पहले मैं आपको फाइव सेकेंड का टाइम देता हूँ, आप अपनी राय बताइए कि इसमें से सही स्ट्रक्चर कौन सा है जिसमें आप एंट्री प्लान कर सकते हैं सेल साइड की, ठीक है। एक तो यहाँ से यहाँ तक सेल साइड का एंड सेकंड यहाँ से यहाँ तक। आपको फाइव सेकंड का टाइम दिया जाता है, आप सोचिए थोड़ा सा कि कौन सा एंट्री प्लान जो है आपके लिए बेस्ट होगा जिस पर आप एंट्री प्लान करेंगे। ओके, आई होप आपने सोच लिया होगा एंड कमेंट मुझे कर दिया होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ कि दोनों ही जो एंट्री मॉड्यूल है, ये वाला एंड ये वाला, दोनों एंट्री मॉड्यूल सही है, बट किस केस में सही है अब आपको वो समझा देता हूँ। आई थिंक अगर आपको लॉजिक पता है तो वेल एंड गुड है, अगर आपको नहीं पता तो आपके लिए समझना बेटर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है कि आपका जो मार्केट है इस पॉइंट ऑफ टाइम से स्टार्ट होता है, देन मार्केट यहाँ पे क्या होता है, डाउन आता है। डाउन आने के बाद मार्केट कभी भी डायरेक्टली डाउन नहीं जाएगा, करेक्शन करने के लिए थोड़ा सा अप जाता है, देन मार्केट डाउन आता है, ठीक है। यानी कि अभी आपका जो टोटली मार्केट है वो डाउन की तरफ चल रहा है, मार्केट अगेन करेक्शन करने के लिए गया, अगर इसको ब्रेक कर देता तो अपन इस पॉइंट को बोलते हैं यहाँ पे क्या, आईडीएम, यानी कि जो रिसेंट वाला जो लो होता है अगर उसको मार्केट लेता है तो उसको अपन इंड्यूसमेंट बोलते हैं, ठीक है। देन मार्केट ने क्या किया, अगेन यहाँ से डाउन ले लिया, देन प्रॉपरली मार्केट डाउन नहीं किया, ये इक्वली गया, तो मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे ले लिया, ठीक है, पीछे वाला लो ले लिया। तो ये क्या होगा, ये जो यहाँ पे हुआ ये इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर मार्केट ने गेम खेला है, ठीक है। अगर अपन मेन स्ट्रक्चर की बात करें तो जब आपका मार्केट ये वाला लो ब्रेक करेगा, ठीक है, तो इस टाइम पे अपन क्या मानते हैं कि मार्केट अगर कुछ इस तरीके से विक भी लगा देता या कैंडल क्लोज कर देता तो ये वाला अपना इंड्यूसमेंट हो जाता, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने आपको समझा रखी है, बस थोड़ा सा आपको रिवीजन हो जाए इसलिए मैंने बताया, ठीक है। देन मार्केट क्या किया, यहाँ से डाउन गिर गया आपका। अब इसको ब्रेक कर देता है तो यहाँ पे क्या हो गया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, यानी कि आपका बॉस हो गया, क्योंकि मार्केट जिस डायरेक्शन में जा रहा था उसी डायरेक्शन में मार्केट ने वापस जाना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट वापस अप जाता है करेक्शन करने के लिए एंड अगेन फिर से डाउन आया, तो यहाँ पे क्या हुआ, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया मार्केट का। लेकिन रियल ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कौन सा होता है, जहां पर मार्केट इंड्यूसमेंट लेता है, ठीक है। ये इंड्यूसमेंट जो होता है ये ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है एंड बताया हुआ है। अगर आप काफी सारे वीडियो मेरे youtube चैनल पे हैं, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाया जाता है, अगर आप जाके देखेंगे तो आपको काफी सारी चीजें वहां सीखने को मिल जाएगी, ठीक है। देन मार्केट क्या करता है, इस बार डाउन आता है, डाउन आने के बाद मार्केट अप जाता है, लेकिन इस बार क्या करता है कि जो रिसेंट वाला हाई था, अगर डाउन की तरफ से मार्केट अप गया है तो इसके लिए तो हाई हुआ, ठीक है। रिसेंट वाले अगर हाई को मार्केट ने ब्रेक किया तो यहाँ पर क्या होगा, इल्यूजमेंट हो गया। इल्यूजमेंट होने के बाद में ये जो अपना पॉइंट है ये अपना कंफर्म हो चुका है कि अब मार्केट की पॉसिबिलिटी 50-50% है, या तो आपका मार्केट अप जाएगा या डाउन जाएगा। क्यों? क्योंकि इल्यूजमेंट लेने के बाद मार्केट ने यहाँ पर अपना लो कंफर्म कर दिया है, ठीक है। तो लो कंफर्म करने के बाद क्या हुआ कि मार्केट हल्का सा आया, देन यहाँ पे आपका जो भी ऑर्डर ब्लॉक होगा उसको लेगा, ठीक है। ऑर्डर ब्लॉक वगैरह क्या होता है ऑलरेडी वीडियो है चैनल पे, आप जाके देख सकते हैं। बाकी इसका इंडिविजुअली वीडियो जो है कल आपको इस पे मिल जाएगा, ठीक है। एक और वीडियो आएगा ऑर्डर ब्लॉक का, ठीक है, उस पर अपन डिस्कशन करेंगे कि ऑर्डर ब्लॉक कौन से काम करते हैं और कौन सा ऑर्डर ब्लॉक काम नहीं करेगा। देन आपका मार्केट यहाँ से अप जाता है, ठीक है। अब यहीं से आपका मार्केट डाउन गया। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ये इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ क्या होगा, कुछ ना कुछ ऑर्डर ब्लॉक होगा, लिक्विडिटी होगी, एफ ई जी, I am B, जो भी आप कहना चाहें वो एक चीज होगी यहाँ पे। इसकी वजह से मार्केट ने यहाँ पर कुछ करेक्शन किया। करेक्शन करने के बाद मार्केट वापस से अप गया। अब देखिए मार्केट का जो मेजर पॉइंट यहाँ पे था ये था चोच, यानी कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। उस पॉइंट को मार्केट ने ले लिया और देन यहाँ पे कैंडल क्लोज होना जरूरी है जब भी आप रियल कैरेक्टर देखोगे, ठीक है। इसका मतलब होता है चेंज ऑफ कैरेक्टर, इसको चोच बोला जाता है, चेंज ऑफ स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, कहीं इसको क्या बोलते हैं, डिपेंड ऑन क्यों क्या बोलना चाहते हैं, बट ये जो रियल होता है चेंज ऑफ कैरेक्टर होता है, यानी कि जो मार्केट का फेज है वो चेंज हो चुका है यहाँ से। अब यहाँ से मार्केट क्या करेगा कि अपसाइड पूरा प्लान करेगा, यहाँ से अगर मार्केट ने कैंडल क्लोज कर दी है तो, ठीक है, इस पॉइंट से। तो यहाँ से क्या होगा कि आपका मार्केट अप जाने से पहले एक छोटा सा डाउन की तरफ मूव देगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि मार्केट को करेक्शन करना जरूरी, और बिना करेक्शन करने के लिए कोई भी ऐसा मार्केट ऐसा सीधा कभी भी ऐसे नहीं जाएगा, ना ही कोई मार्केट ऐसे आएगा, ठीक है। वो जाएगा कब? जब आपका एक न्यूज टाइमिंग होगा, दैट टाइम ओनली सिर्फ, ठीक है। एक न्यूज टाइम पे जा सकता है, या कोई बहुत बड़ा मार्केट में क्रेश है, बहुत बड़ा, छोटे की बात नहीं कर रहा, बहुत ही बड़े क्रेश की बात कर रहा हूँ, या आ, कुछ भी हो मार्केट, तभी मार्केट इतना लंबा अप एंड डाउन देगा। अदरवाइज मार्केट आपको नॉर्मली तौर पे ये सारी चीजें देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ से मार्केट आपका अप गया, अप डाउन जाने के बाद सेम चीज मैंने बताई थी कि ऐसा कुछ पॉइंट होगा, यहाँ पे कुछ जोन होगा, एफ वगैरह होंगे, उसको मार्केट आके टैप करता है एंड देन मार्केट यहाँ से हल्का सा डाउन जाता है। ये इंटरनल स्ट्रक्चर में खेल रहे हैं क्योंकि मेजर स्ट्रक्चर तो अपना ये वाला एंड ये वाला पॉइंट है, ठीक है। इसके बीच में मार्केट वो कुछ भी करे अपने को कोई मतलब नहीं, बट मैं आपको समझाने के तरीके से यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि आपका जो मार्केट है वो इंटरनल स्ट्रक्चर को लेने के बाद डाउन आता है, डाउन आने के बाद क्या करता है मार्केट हल्का सा ऊपर जाता है, ठीक है।
अब ये जो टाइमिंग फ्रेम आप यूज़ करेंगे, मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप यहाँ पे ओवरली टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं, यानी 60 मिनट का जो टाइम फ्रेम है उसको यूज़ करते हैं, तो उसी पे इस कैंडल को देखना है जिस कैंडल की अब मैं बात करने वाला हूँ, ठीक है। अगर आप 15 मिनट पे सारी चीज़ें करते हैं तो 15 मिनट पे ये सारी चीज़ें आपको देखनी होगी फिर, ठीक है, जो भी आप टाइम फ्रेम यूज करें। चलो अपन यहाँ समझ लेते हैं कि आप, अ, 60 मिनट भी यूज कर रहे हैं, 15 मिनट दोनों यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या हुआ कि ये चोज पॉइंट है आपका, जहाँ से आपका मार्केट जो डाउन साइड में जा रहा था अब तक काफी टाइम से, ठीक है, हो सकता है एक हफ्ता हो, दो हफ्ता हो, दो दिन या चार दिन जो भी हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट आया, मार्केट आने के बाद मार्केट ने क्या किया कि मार्केट ने ब्रेक नहीं किया। अब मार्केट की जो फर्स्ट कैंडल बनेगी, ठीक है, उसकी बात कर रहा हूँ, मार्केट की जो यहाँ पे फर्स्ट कैंडल बनेगी, अगर आप 15 मिनट पे देख रहे हैं, 15 मिनट पे आप मार्केट ने क्या किया कि ये जो चोज वाली लाइन है, यानी कि ये चोज वाला जो पॉइंट है, इसको मार्केट ने ब्रेक नहीं किया, सिर्फ लिक्विडिटी स्वीप की। लिक्विडिटी स्वीप करने का मतलब होता है कि मार्केट ने सिर्फ विग मारी एंड कैंडल क्लोज जो है नीचे यहाँ पे कर दिया मार्केट में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक एंट्री बना लेनी है सेल साइड की, और कहाँ तक बना लेनी है मैं बता देता हूँ। इस टाइम पे आप क्या करोगे, यहाँ से यहाँ तक लेके जो रिसेंट वाला आपका लो पॉइंट रहेगा यहाँ तक की एक सेल साइड की एंट्री आप बना सकते हो। एंड लास्ट जो पॉइंट रहेगा ये वाला आपका लिक्विडिटी पॉइंट जो रहेगा ये आपका स्टॉप लॉस का काम करेगा, ठीक है। ये सिर्फ एक बार अगर मार्केट फर्स्ट कैंडल जो होगी उसके ऊपर बता रहा हूँ, देन अगर यहाँ पे सेकंड कैंडल जो बनती है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं। अगर ये फर्स्ट कैंडल ही मान लो कुछ इस तरीके से आपके यहाँ क्लोजिंग दे देती है तो आपको कुछ भी नहीं करना, फिर आपको वेट एंड वॉच करना है कि मार्केट का जो डायरेक्शन है वो किस तरफ मूव करता है, देन अपन एंट्री प्लान कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने आपको सिर्फ विक के लिए बताया, अगर मार्केट आपके चोज पॉइंट को विग मारता है तो आपको वहां से सेल प्लान करना है, अगर सेम चीज ये डाउन में होती है तो बाई प्लान करना है। कैसे होगा वो मैं बता दूंगा, चार्ट पे भी आपको बता दूंगा अभी, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट एंट्री मॉड्यूल यहाँ से। उसके बाद आप ब्रेक इवन करते हुए चल सकते हैं यहाँ से, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा ये पहला एंट्री मॉड्यूल, ठीक है। इसमें क्या करना है, सिर्फ आपका लिक्विडिटी यहाँ पर एक एरिया दे रखा है, ठीक है, उसको अगर देखो यहाँ पे कोई मार्केट आता है और इस कैंडल का ये अपना चोज पॉइंट है, समझिए चोज पॉइंट है, अगर मार्केट आपका आया देन मार्केट ने हल्का सा यहाँ पे विक स्वीप की एंड देन मार्केट यहाँ क्लोज करता है, ये कैंडल है आपकी, ठीक है, यहाँ पे मार्केट ने क्लोज कर दिया डाउन की तरफ, तो आपको यहाँ पर एक सेल साइड की एंट्री बना लेनी है यहाँ तक के लिए, ठीक है। अगर आपका मार्केट इस लाइन को ब्रेक करके यहाँ पे कैंडल ऊपर की तरफ क्लोज करता है ना, ग्रीन कैंडल, यहाँ ग्रीन एंड रेड से फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ विक का होना जरूरी है, ठीक है। अगर विक मारता है तो देन वेल एंड गुड, बहुत अच्छी एंट्री आप प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आई होप आपको समझ में आ गया होगा, इसको लिक्विडिटी एंट्री बोलते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। क्या हुआ कि मार्केट आपका डाउन से चल रहा है, मार्केट अप से चले या डाउन से चले, मैं आपको समझाने के पर्पज से बता रहा हूँ ये, ठीक है। मार्केट यहाँ पे, अब इस बार क्या है कि यहाँ पे तो अपने को सिर्फ सिंगल लाइन मिली थी या कोई एक कैंडल मिली थी या कोई ऑर्डर ब्लॉक मिला था जिसमें सिर्फ आपको एक सिंगल लाइन से डिसाइड करना था कि मुझे यहाँ पे एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, राइट। बट अब इस नेक्स्ट पॉइंट पे आपको क्या मिला, एक जोन मिलता है, ठीक है। यहाँ जोन के ऊपर हल्का सा क्या है, इसी को अपन मार्क कर लेते हैं कि अगर मार्केट इस लाइन को ब्रेक करता है देन अपना क्या होगा, चोज हो जाएगा, यानी कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर हो जाएगा। इसको मैं यहीं पे मार्क कर देता हूँ, आप समझ जाएंगे, ये चोज हो जाएगा अगर मार्केट ने किया तो। अब देखिए दो कंडीशन है अपने पास यहाँ। पहली कंडीशन तो एक कि मार्केट इसको विग मार्क क्या है या इस जोन में विग मार्क क्या है। अब एंट्री लेने के दो तरीके मैं आपको बता देता हूँ। आपके मार्केट ने क्या किया कि यहाँ पे हल्की सी विग मारी है, ठीक है। ये किस साइड में मार सकता है, या तो बाई साइड में या सेल साइड में, डिपेंड करता है कि अपन कहाँ पे उस टाइम पे, अपन सेलिंग में है या बाइंग में बैठे हैं, यानी कि मार्केट अप जा रहा है या डाउन जा रहा है। कहने का मतलब ये मेरा, अगर आपके जोन में हल्का सा मार्केट ऐसे टेप करके जा रहा है देन वो डाउन में क्लोज कर देता है तो वेल एंड गुड है, बट मार्केट ने ग्रीन कैंडल बनाई है, ठीक है। अब जब मार्केट ने यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनाई है तो मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे भी विग मार दिया, ठीक है, यानी कि चोज वाला जो पॉइंट था उसको भी ले लिया, ऑर्डर ब्लॉक था उसको भी ले लिया। देन उस केस में भी आपको सेल प्लान करना है यहाँ से, ठीक है, सॉरी, उस केस में भी आपको यहाँ पर एक सेलिंग एंट्री प्लान कर लेनी है कुछ इस तरीके से, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने पूरा का पूरा एंड पॉइंट पकड़ लिया जहां पे चोज होने वाला है, नहीं, सिर्फ आपको जो रिसेंट वाला लो है वहां तक आप एक एंट्री प्लान कर सकते हैं, क्योंकि इतना मार्केट आपका अप गया है, ठीक है। यानी कि इस पोजीशन के अंदर अंदर शॉर्ट टाइम फ्रेम पर आपका मार्केट बाइंग में आप एक अग्रेसिवली इनडायरेक्ट एंट्री ले रहे हैं जो मार्केट के अगेंस्ट काम करेगी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि थोड़ा सोच के, थोड़ा देख के, चीजों को समझ के फिर एंट्री प्लान करना है, ठीक है। तो वो आपको एक अच्छी खासी एंट्री मार्केट दे देगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे एंट्री वगैरह प्लान करना है, ठीक है। दोनों चीजें मैंने समझा जी, ये भी परफेक्ट है, ये भी परफेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं कि जो आई होप आपको समझ में नहीं आया होगा, बट मैं आपको सारी चीजें यहाँ पे दिखा के ड्रॉ करके समझा रहा हूँ तो समझ में आ रहा होगा। अब थोड़ा सा इन्हीं चीजों को चार्ट पे इंप्लीमेंट करते हैं। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इस वाली एंट्री को फाइंड आउट करेंगे चार्ट के ऊपर, ठीक है, जो कि है liquidity base entry, then second है ऑर्डर ब्लॉक एंट्री, ठीक है। तो लिक्विडिटी बेस एंट्री के लिए अपन क्या करेंगे, देखते हैं मार्केट में कहाँ कहाँ पे ये चीज अपने को देखने को मिलेगी, ठीक है। तो सबसे पहली चीज क्या हुआ कि मार्केट आपका जो है, देखते जाइए, कोई टाइम फ्रेम नहीं है, यहाँ पे समझाने के पर्पज से बता रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आपके मार्केट ने क्या किया, इल्यूजमेंट ले लिया, ठीक है। और ये वाला जो पॉइंट था यहाँ बॉस कर चुका था, इसलिए अपन ने इसको इल्यूजमेंट माना, ठीक है। अब जो भी वो अपने को कोई मतलब नहीं, सपोज करिए ये आपका एक ऐसा पॉइंट है जहां पर अगर आपका मार्केट ब्रेक करता देन अपन क्या करते, यहाँ से अपन क्लोज पॉइंट है, क्लोज क्लिक क्लोज है।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने क्या कर दिया था, बॉस ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कर दिया था, ठीक है। ये अपना हो गया बॉस, मैं इसको मार्क भी कर देता हूँ इंस्टेंट। ये बॉस हो गया, ये आपका इल्यूजमेंट हो गया, ये अगेन आपका बॉस हो गया, ठीक है। तो अब अपना मेजरली देखिए क्या क्या है, ये तो अपना हाई पॉइंट बन चुका, ये अपना लो पॉइंट बन चुका। कब बनेगा ये भी मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट आया, डाउन आया, ये आपका ये भी एक है, बट मैं मेजरली समझाने के पर्पज से ये बता देता हूँ। ये आपका इल्यूजमेंट हो गया, बट आपको पुल बैक देखना आता है तो ये आपका इल्यूजमेंट यहीं पे हो गया था, ये आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं, मैं इसको मान रहा हूँ। तो जब भी आपका मार्केट इल्यूजमेंट यहाँ पे आया, मेरे मार्केट ने इल्यूजमेंट लिया, तो ये मेरा लो पॉइंट कंफर्म हो गया। कौन सा वाला, ये वाला लो पॉइंट है और ये मेरा हाई पॉइंट है। अब मेरे को दो चीजें समझ में आ चुकी है, या तो मार्केट मेरे इस लो को ब्रेक करके कुछ इस तरीके से डाउन दे मेरे को सेलिंग साइड में, या मेरे इस हाई को ब्रेक करके कुछ बाई साइड में एंट्री दे मेरे को, राइट। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अपने को दो पॉइंट मिल चुके, एक है अप पॉइंट, एक है डाउन पॉइंट। कि अगर आपका मार्केट अप जाएगा तो इस वाले पॉइंट को मार्केट को कैंडल क्लोज करना होगा ऊपर कुछ इस तरीके से, then I will plan a entry buy side, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ डाउन में क्लोज करता है तो मुझे यहाँ पर कोई सेल साइड में यहाँ पे नीचे मार्केट को एक कैंडल क्लोज करनी होगी, ग्रीन हो रेड हो कुछ भी हो, कुछ भी मतलब नहीं अपने को उस कैंडल से, ठीक है। यहाँ पे मार्केट में कैंडल क्लोज होना जरूरी है इस लाइन के नीचे, राइट। आई होप आप समझ गए होंगे इतना सा, ठीक है। अगर आप ये समझ चुके हैं तो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा अपन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट ने देखिए जो चीज मैं आपको बता रहा था, मार्केट अप गया डाउन आया, मार्केट अप गया, ये इंटरनल स्ट्रक्चर में खेल रहा है अभी तक, ये डाउन आया, ठीक है। मार्केट अप गया और यहाँ पे देखिए मार्केट ने किया क्या, आखिरकार मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, कैंडल क्लोज बिल्कुल भी नहीं की। अपने को उम्मीद क्या थी कि यहाँ पे अगर इससे ऊपर कैंडल क्लोज हो जाएगी तो वेल एंड गुड। तो मार्केट ने जो फर्स्ट कैंडल बनाई, अब हमें नहीं पता ये रेड है ग्रीन है, कोई सेंस नहीं बनता उस कैंडल का, ठीक है। अपने को सिर्फ जहां पे ये कैंडल क्लोज हुई वहां पे लगा दीजिए, और ये ऊपर एसएल मैंने बताया था थोड़ा सा ऊपर आपको रखना ही पड़ेगा, ठीक है। अगर आप शॉर्ट टाइम फ्रेम पे जाके यहाँ कुछ एंट्री प्लान करना चाहो तो छोटे टाइम फ्रेम पे भी, तो ये फर्स्ट पुल बैक अपना मैंने रखा था लो वाला, तो अगर आपको पुल बैक देखना होता तो यही आपका मेन पुल बैक था मेरे अकॉर्डिंग तो, ठीक है। क्योंकि ये क्या है, एक पुल बैक है, कैसा है मैं बता देता हूँ। हाई लो, लो वाला ये मार्क किया जाएगा, ये पॉइंट, ये वाला पॉइंट जो है हाई पॉइंट होगा और ये लो होगा, देन ये हाई, तो ये लो आपका मेजरली पुल बैक का काम करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये चीजें प्लान करनी होगी, ठीक है। तो फर्स्ट एंट्री आपकी क्या आई, आपका यहाँ पे 40 पॉइंट्स कंफर्म हो चुके हैं, यानी पिप्स कंफर्म हो चुके हैं 40 पिप्स आपके। तो यहाँ पे आपको सबसे बेटर तरीका, अगर आप यहाँ पे 0.01 का भी ट्रेड लेते, यानी कि ऊपर अगर माइनस की बात करें तो यहाँ पे आपको 1.3 यानी कि एक डॉलर और तीस सेंट का लॉस होता, अगर फायदा होता तो चार डॉलर का होता। अगर आप अच्छा खासा यहाँ पे, अ, और मान लीजिए जैसे आप क्या करते हैं, इसको ट्रेल करते जाते हैं, या स्टॉप लॉस ट्रेलिंग वगैरह आप जानते होंगे, या आप जानते होंगे कि यहाँ पे आप धीरे धीरे जैसे जैसे आपका प्रॉफिट बनता है आप इसको ऐसे करते जाते हैं, यहाँ पे एसएल बढ़ाते जाते हैं, तो ये बहुत अच्छी एक एंट्री हो जाती है आपकी। यहाँ पे अगर एंट्री की बात करता ना मैं, तो यहाँ पे आप करीबन साढ़े पाँच डॉलर का प्रॉफिट लेके जाते हैं। देन उसके बाद भी काफी अच्छा मार्केट गिरा है आपका, ये देखिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, ये आपको समझ में आ गया होगा। मैंने एक तो दिखा दिया आपको कि चोज पे आप कैसे लिक्विडिटी पॉइंट के तौर पे एंट्री प्लान कर सकते हैं, ठीक है, राइट। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, कहीं और देखते हैं कहाँ पे एंट्री मिलती है अपने को नेक्स्ट। ठीक है, ये एक और एंट्री है आपकी यहाँ पे, देखिए यहाँ से क्या हुआ, मार्केट अप गया, देन मार्केट डाउन आया, यानी कि यहाँ से लिक्विडिटी कलेक्ट कर ली, मार्केट अप गया डाउन आया, यहाँ से market up down up down, then market यहाँ से अप गया डाउन आया एंड अप गया, ठीक है। तो इस फेज के अंदर देखिए आपको दो चीजें देखने को मिलेगी। सबसे पहली चीज तो ये कि मार्केट का ये वाला जो पॉइंट है ये सबसे लो पॉइंट है, यानी कि इसको मार्केट ब्रेक करता है तो अपन चेंज ऑफ स्ट्रक्चर बोल सकते थे, ठीक है। अब आगे देखिए हुआ क्या है यहाँ पे आखिरकार, जो आपको एंट्री के लिए बेटर है। सबसे पहली चीज तो ये आपका एक ऑर्डर ब्लॉक पॉइंट है, ठीक है। ये ऑर्डर ब्लॉक के पर्पज से मैंने बता दिया, इसको हटा देता हूँ अभी मैं, ताकि समझ में आ जाएगा। ऑर्डर ब्लॉक की वजह से आप इसको एंट्री ले सकते हैं, लेकिन ये देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ऑर्डर ब्लॉक के जस्ट थोड़ा सा नीचे मार्केट ने टैप किया एंड देन आपका मार्केट लिक्विडिटी लेके अप गया, यानी वो भी लिक्विडिटी बेस्ड सोर्स पे एंट्री थी, ये भी लिक्विडिटी बेस्ड, क्योंकि इस पॉइंट का सबसे देखिए ये ऑर्डर ब्लॉक था, लेकिन ये जो पूरी कैंडल थी यहाँ पे मार्केट आया, देन मार्केट ने पूरा का पूरा फिल कर दिया, ठीक है। यहाँ पे मार्केट ने पूरा फिल कर दिया। अगर आप ऐसे एंट्री प्लान करते कि ये मेरा चोज है कुछ इस तरीके से, या यहाँ से कुछ ऐसा एंट्री प्लान करते, तो आपका मार्केट क्या करता, कुछ इस तरीके से आया, देन आने के बाद में आप वेट करते तो यहाँ से एक एंट्री प्लान आप कर सकते थे, ठीक है। कोई बात नहीं, अगर आपकी एंट्री मिस हो गई है तो ये ऑर्डर ब्लॉक अब आपका काम नहीं करेगा, ये ऑलरेडी वर्क कर चुका है, अब ये चीज काम नहीं करेगी यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मार्केट ने क्या किया कि ये अपने पास लास्ट लिक्विडिटी बची हुई थी जिसको मार्केट आया, देन आने के बाद मार्केट ने क्या किया, अच्छी खासी यहाँ पे एक एंट्री आपको बना के दी है। अगर आप यहाँ पे इतना सा एसएल लेते, वही सेम जितना उधर था लगभग 1.3 था उधर, इधर 1.5 ले लो, ये आपके ऊपर है, आपको लॉस अपना खुद का कैलकुलेट करना पड़ेगा कि मुझे लॉस आखिरकार लेना कितना है, ठीक है। तो यहाँ से आपकी अच्छी खासी एंट्री बनती। मैंने यहाँ तक बताया था फर्स्ट पुल बैक तक आपका मार्केट वहां तक गया है बिना आपका एसएल उड़ाए, ठीक है। नो डाउट आराम से गया, मैंने दो एंट्री आपको दिखा दी, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अब वो सारी चीज़ आपको समझ में आ गई। अब तीसरी एंट्री देखिए क्या हुआ, आपका मार्केट अभी तक इसको ब्रेक नहीं किया, ठीक है, नहीं आपका जो मार्केट है इसको ब्रेक किया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक चीज निकल के आती है कि ये हाई एंड लो पॉइंट, क्योंकि यहाँ इंड्यूसमेंट ले लिया मार्केट ने, ठीक है। तो आपका लास्ट पॉइंट अगर इसको मार्केट ब्रेक कर देता है तो देन वेल एंड गुड है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, अब देखिए ये लिक्विडिटी पॉइंट आप पकड़ेंगे, देन ये देखिए क्या हुआ यहाँ फिक्स, मैंने कोई लाइन टेढ़ा मेढ़ा कुछ भी नहीं खींचा यहाँ पे। एंड देखिए ये मार्केट का आपने लिक्विडिटी ली, लिक्विडिटी लेने के बाद मार्केट शूट हो गया पूरा का पूरा। अगेन मैंने हाई पॉइंट बताया था आपको, यहाँ से आप एंट्री प्लान करिए क्योंकि आपकी इंगल्फ कैंडल हो गई पूरी, सॉरी ये इंगल्फ कैंडल हो गई, यहाँ से आप हाई पॉइंट तक। तो हाई कौन सा, ये वाला पॉइंट है आपका, ये वाला लास्ट हाई वाला, ये नहीं कि पीछे वाला देखेंगे, नहीं जो लेटेस्ट हाई है उसको, ठीक है। तो यहाँ तक अपन मेजर हाई मानते थे, तो यहाँ पे वही 40 पॉइंट आप फिर कैप्चर कर लिए, बहुत अच्छी बात है। अब देखिए कैप्चर करने के बाद में आपको फिर से मिला लिक्विडिटी एंट्री मिली, ये यहाँ पे क्या किया मार्केट ने लिक्विडिटी ली, इसको क्लोज नहीं किया। ऐसी 4-5 वीक्स आपको जब भी मिल जाए तो ये आपका क्या हुआ कि सबसे मेन एरिया पॉइंट हुआ। अगर मार्केट इस जोन को क्लोज करता देन आप कुछ ना कुछ एंट्री वगैरह प्लान कर सकते थे, बट मार्केट ने इसको क्लोज नहीं किया जो कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। सेकंड जोन ब्लॉक एंट्री, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या करिए, एक सेल एंट्री प्लान कीजिए और ये लीजिए, यहीं तक अपने को लो पकड़ना है इसका, ठीक है। क्या हुआ इस बार, वही सेम एंट्री पॉइंट, यानी कि अपने को फिर 40 पिप्स का 40 पॉइंट्स का यहाँ पे प्रॉफिट। और मैंने क्या बताया था, फर्स्ट में क्लोज नहीं किया, सेकंड में भी नहीं किया, थर्ड में भी नहीं किया। तो इसको आप छोटे छोटे टाइम फ्रेम पे एंट्री प्लान कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे भी एसएल रखते जो ऑर्डर ब्लॉक से ऊपर था जोन से, यानी कि जोन कौन सा बन रहा था आपका, ये वाला, यानी कि पीछे वाला, ये हाई पॉइंट था इसका। तो हाई पॉइंट की लिक्विडिटी लेने के बाद ही मार्केट नीचे गया है, ना कि उससे पहले आपका मार्केट नीचे गया, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होगी। और इसी तरह से अगर आप एंट्री लेंगे तो काफ़ी अच्छी खासी एंट्री ले लेके आप यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। बट उससे पहले इन सारी चीज़ों का आपको प्रैक्टिस करना होगा, सारी चीज़ों को देखना होगा, समझना होगा, देन तभी आप ये सारी चीज़ें कर पाएंगे। आई होप आपका जो वीडियो है आज का काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा आप सभी लोगों को। अगर आप और चीज़ें जानना चाहते हैं और एसएमसी के नए नए कॉन्सेप्ट के बारे में जानना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का जो ग्रुप का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखिए, ये दिन में एक एंट्री मैंने प्लान की थी यहाँ से, ये भी काफ़ी अच्छी वर्कआउट की। देन मैंने इसको सेलिंग का प्राई ट्राई किया था यहाँ से, ठीक है, बट ये मेरा एसएल उड़ा दिया। कोई ना कभी कभार होगा आपका एसएल। अब मैं नेक्स्ट एंट्री इस पर बता देता हूँ कि नेक्स्ट एंट्री कहाँ से बन सकती है आपको, जिससे कि आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट। तो ये अपना लास्ट पॉइंट है, यहाँ से अपन सेलिंग प्लान करेंगे नेक्स्ट वाला, ठीक है। मार्केट कुछ इस तरीके से अब जाएगा, देन ये सेल प्लान अपन यहाँ तक करेंगे, जो अपना ये पॉइंट यही होगा लास्ट वाला, ठीक है।
यहाँ तक सेल प्लान करेंगे, बहुत अच्छा सेल लेके जाएगा मार्केट, क्योंकि उससे पहले कुछ भी नहीं है। यहीं पे अपना चोज पॉइंट है लास्ट वाला, एंड देन यहीं पे अपना इस लाइन को ब्रेक करता है तो यहीं से मार्केट अप जाएगा, देन इस लाइन पे सिंगल कैंडल क्लोज करता है तो वेल एंड गुड है। देखो ये एक चोज की एंट्री ये रही, बहुत अच्छी खासी एंट्री। आपको सारी चीजें जो मैंने पढ़ाई है वेल एंड एक्यूरेटली आपको देखने को मिलेगी, ताकि आपको समझ में भी आ जाए। तो आई होप आपको सारी चीजें समझ में आ रही होगी, राइट। तो इसी के साथ अपन मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। एंड देन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा, एंड अपना टेलीग्राम ग्रुप वगैरह तो ज्वाइन करना ही करना है, ठीक है। उसमें काफ़ी नई चीज़ें आपको सीखने को मिल जाएगी यहाँ पे। तो thank you so much everyone, and मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।